आज का ब्लॉग स्टार्ट हो रहा है पिज़्ज़ा बनाने के साथ। तो क्या मैं आज टिफ़िन में उनको पिज़्ज़ा देने वाली हूँ? बिल्कुल भी नहीं। अभी बज रहे हैं शाम के चार और ब्लॉग भी शाम से स्टार्ट हुआ है, क्योंकि हस्बैंड आज टिफ़िन लेके नहीं गए थे। तो जब वो वापस आए ना तो सोचा उनके लिए कुछ बना देती हूँ, थोड़ा उनको जो टेस्टी लगेगा। तो इंस्टेंट वाला पिज़्ज़ा बना लिया और ये ना बहुत ही जल्दी बन जाता है क्योंकि बेस रेडी आ जाता है। उस पर दोनों सॉसेस लगाया, चीज़ लगाया और कुछ ज़्यादा सब्जियाँ नहीं था घर पे तो अनियन लगाया और उसको बेक कर लिया अपने देसी स्टाइल अवन में। दिवाली आने वाली है तो प्रिपरेशन शुरू हो चुके हैं। तो ये बहुत सारे ग्लासेस बाहर निकल के आ गए थे तो इन सबको वॉश कर दिया और सूखने के लिए रख दिया क्योंकि इनको उठा के रख देने वाली हूँ। बाहर बहुत सारे बर्तन रहते हैं तो किचन बहुत मैसी हो जाता है। सोचा आज सारे के सारे एक्स्ट्रा बर्तन हटा दूँ ताकि जितने ज़रूरत है उतने निकालें और ज़्यादा बर्तन होने पर ज़्यादा वॉश करना पड़ता है। तो कल के ब्रेकफास्ट की तैयारी भी हम साथ में कर लेते हैं। यहाँ पे कल मैं ब्रेकफास्ट में बनाने वाली हूँ उनके लिए मूंग दाल का चीला। तो सबसे पहले हम मूंग दाल को अच्छे से वॉश कर लेंगे। अच्छे से वॉश करने के बाद इसको हम तीन चार घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। बट मैंने इसको ऐसा रात भर के लिए भिगो के रखा था। अभी देखो सुबह हो गया है, थोड़ा वॉश कर लिया और पानी भी निकाल दिया। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, जीरा, हरी मिर्च और नमक। आपको चाहिए तो थोड़ा सा लहसुन भी डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाला था। बहुत लोग लहसुन, प्याज दोनों चीज़ डालते हैं, तो जैसे आपको ठीक कर लगे वैसे कर लीजिएगा। देखो मैंने अभी दाल को पीसने रख दिया था, तब तक मेरे किचन में जो भी मैंने फैलाया था उस सबको मैंने क्लीन कर दिया, तो दोनों काम साथ में हो गया। अभी हमारी दाल रेडी है, तो मैं हल्दी पहले डालना भूल गई थी, सो मैंने अभी हल्दी और हींग को डाल दिया। आप चाहें तो पहले भी डाल सकते हैं, अभी भी डाल सकते हैं, दोनों सेम है। आप इसको स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि इसको मैंने सिर्फ कलर के लिए डाला है और हल्दी तो इम्यूनिटी बूस्टर का भी काम करता है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तब तक हम इसके साथ के लिए बना लेंगे एक ग्रीन चटनी। मैंने ले लिया है धनिया, आप पुदीना भी ले सकते हैं। उसके बाद टमाटर, हरी मिर्च और नमक। कुछ लोग जीरा डालना पसंद करते हैं, पर मैंने यहाँ पर नहीं डाला था। चटनी हमारा रेडी हो गया है। तो अब हमने जब दाल पीसी थी तो थोड़ी सी दरदरी बोलते हैं, हल्की सी क्लटरी दाल रहती है ना, वो निकाल ली थी। तो उससे मैं चार पांच मंगौड़े बना दूंगी दाल के पतिदेव के लिए। तो अगर आप छोटी छोटी सी, मतलब आप थोड़ा सा क्रिएटिव हो जाए ना, तो एक टाइम पे आप उनको कई चीज़ें बना के खिला सकती हैं सेम रेसिपी से। मैंने वही किया था। और अभी जो थोड़ा सा दाल मैंने बचा के रखा है उसके साथ मैं उनके लिए बनाऊंगी दाल की पूरियाँ। एक साइड मंगोड़े सिक रहे हैं और चाय दूसरे साइड उबल रही है। ये दोनों रेडी हो जाएंगे तो हम सर्व करना स्टार्ट करेंगे। तो देखो मंगोड़े बन के रेडी हैं, इनको करती हूँ मैं अभी सर्विंग स्टार्ट। और दूसरे साइड जो मेरा गैस खाली हुआ है उस पर मैंने अपना चीला बनने के लिए रख दिया है। इसको धीमे आंच पे आप बनाते हैं तो ये बहुत अच्छे से कुक होता है और बहुत ही क्रिस्पी बनता है, एकदम पैनकेक की तरह इसमें छोटे छोटे बबल्स भी आते हैं। तो चटनी, मंगौड़े, उसके साथ चीला, चाय, तो ये है मेरे पतिदेव का आज का ब्रेकफास्ट। तो चलो उनको दे के आते हैं और मैंने यहीं खड़े खड़े चाय पी लिया, क्योंकि हमेशा क्या होता है ना, बनाने के चक्कर में मेरी चाय का टेस्ट हो जाता है ख़त्म, वो हो जाती है ठंडी और गर्म करके दोबारा पीने का कोई मतलब नहीं है। तो अभी देखो दोपहर भर मैं पूरे घर का क्लीनिंग कर रही, दोपहर का राइस बचा हुआ था तो बिसी बेले बाद के लिए मैंने इसको पानी में भिगा कर रख दिया है और कल सुबह इसका बहुत अच्छा सा रेसिपी बनने वाला है, बची हुई चावल से बनाया है जिसको, और ये बहुत ही अच्छा सोर्स होता है प्रोबायोटिक्स का।
तो कल सुबह बनने वाली है इसकी बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। तो नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक।